नमस्कार दोस्तो फिल्मी फ्राइडे पर आपका एक बार फिर से वेलकम है दोस्तो फिल्म एक रीमेक नेक्स चेक्शन की इस वीडियो में हम तेलगू फिल्म परुगू की बॉक्स ओफिस पर्फॉर्मेंस रिकॉर्ड्स और इस फिल्म के सभी रीमेक वर्जन्स के बारे में बात करने वाले हैं आज का ये वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाला है इसलिए हमारे साथ बने रहें और वीडियो पूरा देखें तो चलिए बिन देरी किये आज की ये वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो परुगु तेल्गु लंग्वेज में बनी एक romantic action फिल्म थी जो 1 मई 2008 में रिलीज हुई थी तेलगू लेंग्वेज के साथ साथ ये फिल्म मल्यालम लेंग्वेज में भी डब की गई थी मल्यालम भासा में इस फिल्म को कृष्णा नाम से एक ही साथ रिलीज किया गया था इस फिल्म का डिरेक्शन तेलगू फिल्मों के जाने माने डिरेक्टर भास करने किया था जो परुगू के अलावा भी कई तेलगू फिल्मों का डिरेक्शन कर चुके हैं परुगू फिल्म की स्टार कास्ट की बात करें तो इस फिल्म में अलू अर्जुन, शीला कौर और प्रकासराज जैसे कई बड़े एक्टर्स नजर आये थे गाइस परुगू को मैकसिमम क्रिटिक्स की तरफ से पॉजिटिव रिव्यूज मिले थे इस फिल्म की बॉक्स ओफिस पर्फॉर्मेंस की बात करें तो फिल्म ने इंडियन बॉक्स ओफिस पर करीब 15 करोड रुपे का कलेक्शन किया था जबकि वर्डवाइट बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म ने लगभग 40 करोड रुपे के आसपास का ग्रोस बिजनिस किया था साथ ही बॉक्स आफिस पर इस फिल्म को हिट टिकलेर किया गया था दोस्तो जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया कि ये फिल्म तेलिगू लेंग्वेज के साथ-साथ मल्यालम लेंग्वेज में भी रिलीस की गई थी और वहाँ पर भी ये फिल्म सक्सेस्फुल रही थी दोस्तो बॉक्स आफिस पर हिट होने के साथ साथ परगू फिल्म को उस साल अलग-अलग काटेगरी में छे नोमिनेशन मिले थे जिन मेंसे इस फिल्म ने टीन अवार्ड जीत लिये थे इन मेंसे अलू अरजुन को फिल्म फेर अवार्ड साउथ की तरफ से बेस्ट एक्टर और नंदी अवार्ड की तरफ से स्पेशल जूरी अवार्ड भी दिया गया था दोस्तो इस फिल्म को बॉक्स आफिस पर तो सक्सेस मिली ही थी साथ में टीवे पर भी इस फिल्म को खूब पसंद किया गया था जिसके चलते ये फिल्म आडियन्स के बीच काफी पॉपलर हो गई थी मल्यानम लेंग्वेज के अलावा ये फिल्म हिंदी में भी डब की जा चुकी है हिंदी लेंग्वेज में इस film को वीरता दी पावर नाम से डब किया गया था और हिंदी ओडियंस की तरफ से भी इस film को काफी अच्छा रिस्पोंस मिला था इस film के हिंदी डबिंग के राइट्स गोल्ड मैं टेली फिल्म ने खरी दे थे जिसके बाद उन्होंने ये फिल्म अपने ओफिशल यूट्यूब चनल पर भी अपलोड की थी हिंदी वर्जन में ये फिल्म आपको अभी भी गोल्ड मैन टेली फिल्म्स वालों के यूट्यूब चनल पर मिल जाएगी अगर आप चाहें तो इसे वहां जाकर देख सकते हैं दोस्तो परगू की जबरदस पॉपलर्टी को देखते हुए अभी तक ओडिया, बेंगॉली, हिंदी और नेपाली को मिला कर टोटल चार रीमेक बनाय जा चुके हैं तो आईए अब इन सबी रीमेक फिल्मों के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तो सबसे पहले परगू फिल्म का रीमेक 2010 में ओडिया लैंग्वेज में बनाया गया था ओडिया बाशाम में ये फिल्म संजू आउ संजना नाम से रिलीज हुई थी फिल्म में बाबुशान और परीजात लीड रोल में नजर आये थे ओरिजिनल फिल्म की तरह इस फिल्म को भी क्रिटिक्स की तरफ से काफी अच्छी रेटिंग मिली थी साथी ओडियन्स की तरफ से भी इस फिल्म को काफी अच्छा रिस्मोंस मिला था इसके लावा बोक्स ओफिस पर भी ये फिल्म सक्सेस्फुल रही थी इन सब के लावा तरंग सिने आवार्ट्स की तरफ से इस फिल्म को उस साल चार आवार्ट्स भी मिले थे गैज ओडिया रीमेक के बाद 2010 में ही परगू फिल्म का दूसरा रीमेक बेंगॉली लेंग्वेज में भी बनाया गया था बेंगॉली भाषा में ये फिल्म शेदीन देखा होई चिलो नाम से रिलीज हुई थी फिल्म में देव और स्रबंती चटरजी लीड रॉल में निज़राये थे इस फिल्म को भी औरिजिनल फिल्म परगू की तरह क्रिटिक्स की तरफ से शानदार रिव्यूज मिले थे इसके लावा ओडियंस की तरफ से भी इस फिल्म को जबरदस्त रिस्पोंस मिला था इस फिल्म को लगबग चार करोड पचास लाख रुपे के बजट के साथ बनाया गया था जबकि बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म ने बारा करोड रुपे से भी ज़्यादा की कमाई की थी साथ ही बॉक्स आफिस पर इस फिल्म को ब्लॉक बस्टर डिकलेर किया गया था दोस्तो ओडिया और बेंगोली रीमेक के लावा तेलगू फिल्म परगू का रीमेक बॉलिवुड में भी बनाया गया था ये फिल्म हीरो पंती नाम से साल 2014 में रिलीज की गई थी इस फिल्म में टाइगर सरॉफ और कृती सेनन लीड रोल में नज़र आये थे साथ ही ये इन दोनों का बॉलिवुड डेब्यू भी था इनके लावा प्रकाश राज अपने उसी किर्दार में नज़र आये थे जो उन्होंने औरिजिनल फिल्म परगू में निभाया था इस फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से मिक्स रिव्यूज मिले थे लेकिन ओडियन्स की तरफ से इस फिल्म को काफी अच्छा रिस्पोंस मिला था इस फिल्म की बॉक्स ओफिस परफॉर्मेंस की बात करें बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म को हिट डिकलेयर किया गया था। गैस बॉक्स ओफिस पर हिट होने के साथ साथ ये फिल्म उस साल कई अवार्ड जीतने में भी काम्याब रही थी। इस फिल्म को उस साल अलग-अलग कटिगरी में 17 नोमिनेशन में ले थे। जिन में से इस फिल साल 2018 में रिलीज हुई आदिवी शेश की तेलगू फिल्म गुड़ाचारी के रिमेक होगी पहले इस फिल्म की रिलीज डेट 16 जुलाई 2021 की गई थी लेकिन COVID-19 की वज़द से इस फिल्म की शूटिंग काफी डेले हो चुकी है अब ये फिल्म 3 दिसंबर 2021 में रिलीज की जा स इस फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से मिक्स रिव्यूज मिले थे साथी ओडियन्स की तरफ से भी इस फिल्म को ज्यादा अच्छा रिस्पॉंस नहीं मिल पाया था क्योंकि फिल्म के मैक्सिमम सीन्स तेलगू फिल्म पर उसे कॉपी किये गए थे जिसके चलते फिल्म को ने आनकारी पसंद आये तो वीडियो को लाइक और शेर करना बिल्कुल ना भूले इन फ्यूचर ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो फिल्म में रैटे को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आने वाद आपका दिन शुभो